हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर Pranay Kumar और आप देख रहे हैं Gyanoday coaching centre YouTube channel. और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को Conjunction की कुछ बेसिक जानकारी देने जा रहा हूं। ये बेसिक क्लासेस हैं, एडवांस सीरीज हम आगे पढ़ेंगे, तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। तो आइए समझते हैं Conjunction को। आपने अगर जंक्शन सुना होगा कि सारे रेलवे लाइंस एक जगह आकर के मिलते हैं तो कनेक्ट होते हैं, उसे जंक्शन कहते हैं। सेम वैसा ही पार्ट्स ऑफ स्पीच में ये Conjunction है। ये कनेक्टिंग वर्ड्स हैं जो शब्द या शब्द समूहों को आपस में जोड़ते हैं, यानी कि ये कनेक्टिंग वर्ड्स हैं, कनेक्ट करने वाले वर्ड्स हैं जो शब्द या फिर शब्द समूहों को आपस में जोड़ते हैं। Conjunction is a word that joins word और सेंटेंस टुगेदर, यानी कि वर्ड को या फिर सेंटेंस को आपस में जोड़ते हैं। आइए कुछ एग्जाम्पल के थ्रू इसे समझ लेते हैं। जैसे कि एक हमारा वाक्य है राम प्लेस और एक वाक्य है श्याम प्लेस। यहाँ पर क्या है कि अगर क्या हम इसे राम एंड श्याम प्ले लिख सकते हैं या नहीं? बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि राम और श्याम दोनों एक ही काम कर रहा है खेलने का, और राम एंड श्याम को हमने एंड से जोड़ दिया, तो एंड से जो जुटा ये राम और श्याम, यही वर्ड Conjunction कहलाते हैं। Conjunction एंड के सहारे हमने राम और श्याम को जोड़ दिया है। देखिए नीचे कुछ और भी एग्जाम्पल हैं। Rani and Riya are sisters, and noun को जोड़ रहा है, यानी कि रानी एक नाउन है और रिया एक नाउन है, और इसे जोड़ रहा है कौन सा वर्ड? एंड। तो यहाँ पर एंड एक Conjunction है जो कि जोड़ रहा है नाउन को। नीचे एक और एग्जाम्पल है दे रीड एंड प्ले। अब देखिए यहाँ पर दे एक जो है ना प्रोनाउन है, लेकिन यहाँ जोड़ किसे रहा है? प्ले एंड रीड को। रीड और प्ले दोनों ही वर्ब हैं और दोनों वर्ब को आपस में जोड़ दिया है। अगर यहाँ पर कहते हैं कि they read and they play तो हो जाता कुछ गड़बड़ बात। क्यों? क्योंकि जब ये एक ही काम कर रहे हैं तो क्यों ना इसे एंड के साथ जोड़ दिया जाए। तो सेम टू सेम वही प्रोसेस यहाँ पर किया गया है कि वे लोग खेल भी रहे हैं और पढ़ भी रहे हैं, तो पढ़ने और खेलने को आपस में एंड से जोड़ दिया गया है। नीचे एक और एग्जाम्पल है Geeta reads but Sita writes. अब यहाँ पर एंड के साथ इसे क्यों नहीं जोड़ा गया, जबकि यहाँ पर इसे बट के साथ जोड़ा गया। अब देखिए गीता रीड्स यानी कि वो पढ़ती है और सीता राइट्स यानी कि लिखती है। तो यहाँ पर अगर एंड से जोड़ें तो अगर वर्ब सेम होता तब हम जोड़ सकते थे, लेकिन यहाँ पर दो अलग अलग काम हो रहे हैं कि गीता रीड्स, गीता पढ़ती है लेकिन सीता लिखती है, तो यहाँ पर Conjunction बट का प्रयोग किया गया है। तो ये जो Conjunction है मैं आप लोगों के लिए काफ़ी शॉर्ट वीडियो में काफ़ी शॉर्ट तरीके से आप लोगों को समझाने के लिए आ, लेकर के आया हूँ। आइए समझते हैं Conjunction के बारे में कुछ और अतिरिक्त जानकारी। यहाँ पर कहा जा रहा है कि रिलेटिव प्रोनाउन, रिलेटिव एडजेक्टिव तथा प्रीपोजिशन भी कनेक्टिंग वर्ड हैं।
यानी कि रिलेटिव प्रोनाउन भी, रिलेटिव एडजेक्टिव भी और प्रीपोजिशन भी, ये सारे तो कनेक्टिंग वर्ड्स ही हैं ना, क्योंकि ये भी आपस में जोड़ते हैं शब्दों को या शब्द समूहों को आपस में जोड़ते हैं। इनमें और Conjunction में बस फ़र्क इतना है कि Conjunction सिर्फ जोड़ने का काम करता है, यह कोई संबंध नहीं दर्शाता। यानी कि Conjunction सिर्फ जोड़ेगा शब्द या शब्द समूहों को और उसका कोई संबंध नहीं दिखाएगा। यहाँ पर क्या है कि प्रीपोजिशन संबंध भी दिखा देता है कि pen is on the table, अब टेबल के ऊपर है, ये पेन का टेबल से संबंध जोड़ दिया। उसी प्रकार से रिलेटिव प्रोनाउन और रिलेटिव एडजेक्टिव भी करते हैं, लेकिन Conjunction कुछ नहीं करता। Conjunction बस इतना करता है कि वो वर्ड को या फिर ग्रुप ऑफ वर्ड्स को आपस में जोड़ता है, कोई भी संबंध नहीं दिखाता। यही मेन डिफरेंस है औरों से Conjunction में। नीचे कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं। This is the book that I bought yesterday, ये वही किताब है जो कि मैंने खरीदा था कल। अब वही किताब है जो मैंने खरीदा था कब? कल। तो इस किताब का इससे संबंध है, तो यहाँ पर ये रिलेटिव प्रोनाउन का रोल अदा कर रहा है ये दैट, जबकि यही दैट यहाँ पर है नीचे के एग्जाम्पल में, I know that he was innocent, यहाँ पर ये Conjunction का रोल प्ले कर रहा है, यानी कि यहाँ पर ये Conjunction के रूप में आया है ये दैट, जबकि यही दैट यहाँ पर भी है, यही दैट यहाँ पर भी है। तो आपको देखना पड़ेगा कि सेंटेंस में वो रोल कैसा प्ले कर रहा है। I know that he was innocent, इसमें मेरे जानने से उसका कोई संबंध नहीं है, जबकि इस किताब से ये संबंध है कि कल खरीदा था। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि बेसिक जानकारी, जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, आपके माइंड में आ रहा होगा कि Conjunction संबंध नहीं दिखाता, सिर्फ वर्ड या ग्रुप ऑफ वर्ड्स को आपस में कनेक्ट करता है। यूं तो Conjunction को दो या फिर तीन भागों में बांटा जाता है, लेकिन अगर कॉन्सेप्ट की बात करें, एकदम सिंपल तरीके से देखा जाए तो मैंने बस दो ही भागों में इसे बांटा है। एक है सिंपल Conjunction और दूसरा है कंपाउंड Conjunction. अब सिंपल Conjunction क्या है, जो एक बार में ही प्रयुक्त हो जाए। हो सकता है ये आपको समझ नहीं आया होगा, लेकिन तुरंत आप समझ जाएंगे। और कंपाउंड Conjunction कहते हैं कि जो दो शब्दों में होते हैं और वाक्य में एक से अधिक की उपस्थिति होती है। अब देखिए कैसे कि जो एक ही बार में प्रयुक्त हो जाए, जैसे कि एंड, वाक्य में अगर एंड हो तो एक ही बार प्रयुक्त होगा और जो है ना वो दो वर्ड को या फिर दो सेंटेंसेस को जोड़ देगा। लेकिन यहाँ पर जो कंपाउंड Conjunction है वो नाइदर और नॉर के साथ ही आएगा, यानी एक तरफ नाइदर रहेगा, एक तरफ नॉर रहेगा, एक तरफ आइदर रहेगा, एक तरफ और रहेगा, एक तरफ सो रहेगा, एक तरफ फिर बाद में आएगा that, if रहेगा, यहाँ पर कुछ और भी भरेंगे, और फिर जाकर के वेयर, उसी प्रकार से ये सारी चीज़ें इसका प्रयोग करते हैं, यानी कि दो बार की उपस्थिति होगी। यहाँ पर एक ही बार में उपस्थिति होगी, उसे कहते हैं सिंपल Conjunction, जैसे एंड, बट, सिंस। अब यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि अनेक शब्द हैं लेकिन इनका प्रयोग एक ही बार में हो जाता है, जैसे as well as, as soon as. इसका ऐसा नहीं कि एज और बीच में कुछ और आएगा फिर वेल आएगा, तो ऐसा बात नहीं होता है सिंपल Conjunction में। नीचे एग्जाम्पल दिया गया है, my mother comes I start reading. अब इसको अगर हम लोग Conjunction के सहारे इस दोनों सेंटेंस को जोड़ें तो लिख सकते हैं as soon as my mother comes I started reading, यानी जैसे ही मेरी माँ आती है मैं पढ़ने लग जाता हूँ। तो इसी सेंटेंस को जोड़ करके लिखा गया है, जोड़ा किससे गया है, एज सून एज से। वहीं कंपाउंड Conjunction की ओर एक एग्जाम्पल दिया गया है, she is not beautiful she is not intelligent, यानी कि ब्यूटीफुल भी नहीं है, इंटेलिजेंट भी नहीं है। तो इसको किस प्रकार से देखा जाए, तो यहाँ पर देखिए कि नाइदर का भी प्रयोग किया गया है और नॉर का भी प्रयोग किया गया है। She is neither beautiful nor intelligent, ना तो वो सुंदर है ना ही वो तेज है। तो इस प्रकार से यहाँ पर दो बार की उपस्थिति है, ये दो वर्ड से मिलकर के बने हैं और दो बार है सेंटेंस में, तो नाइदर के साथ नॉर ही आएगा, आइदर के साथ और ही आएगा। इस प्रकार से ये पढ़ा जाता है और इसे समझा जाता है। तो ये काफ़ी बेसिक तरीके से मैंने Conjunction को बताया। असल में ये पार्ट बहुत ही छोटा है लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण भी है। तो आज इस वीडियो में आप कॉन्सेप्ट क्लियर करिए, आगे हो सकता है कि मैं और भी वीडियोज इसको बना करके समझाऊं। तो सिंपल Conjunction इस प्रकार से रखा जाता है इन्हें और कंपाउंड Conjunction को इस प्रकार से रखा जाता है। अब आइए Conjunction के कुछ ऑब्जेक्टिव को देख लेते हैं कि असल में ऑब्जेक्टिव किस प्रकार से पूछे जाते हैं और किस प्रकार से ऑब्जेक्टिव बनेंगे। She was intelligent dash dash she was poor. अब देखिए अगर आपके, अब यहाँ पर ऑप्शंस भी हैं, प्रत्येक क्वेश्चन के लिए यहाँ पर ऑप्शंस मौजूद हैं। तो अब यहाँ पर किसका प्रयोग करेंगे, क्या आप एंड का प्रयोग करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर नॉर का प्रयोग नहीं कर सकते क्योंकि नाइदर के साथ नॉर का प्रयोग करते हैं, और एंड का प्रयोग तब करते जब दोनों चीज एक जैसा होता। लेकिन यहाँ पर आप देखिए कि शी वाज इंटेलिजेंट यानी कि वह तेज है, लेकिन शी वाज पुअर यानी कि वह गरीब है। अब आपके मन में ऑटोमेटिकली आ जाएगा बट, यानी कि वह तेज है लेकिन गरीब है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा but, she was intelligent but she was poor. Next question कह रहा है neither the father dash dash his son is honest. अब आपने देखा यहाँ पर नाइदर, नाइदर के साथ नॉर का प्रयोग किया जाता है, तो यहाँ पर ना तो और का ना ही बट का, जबकि नॉर का प्रयोग किया जाएगा। Neither the father nor his son is honest, यानी कि ना तो पिता और ना ही उसका बेटा, दोनों में कोई भी ऑनेस्ट नहीं है, ईमानदार नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है both Rani dash dash Riya are beautiful. दोनों ही यानी कि रानी भी और रिया भी सुंदर हैं, तो किसका प्रयोग करेंगे? नॉर का तो बिल्कुल ही नहीं होगा क्योंकि नाइदर के साथ नॉर का प्रयोग करते हैं। और का प्रयोग तब करते हैं जब दोनों में से एक की चर्चा हो रही हो। अब यहाँ पर बोथ यानी कि बोथ का मतलब ये होता है दोनों, और बोथ के साथ याद रखिएगा एंड का प्रयोग किया जाता है, यानी कि both Rani and Riya are beautiful. तो इस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं Conjunction में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है he is not only laborious dash dash kind. वो केवल लेबोरियस ही नहीं है, केवल मेहनती ही नहीं है, जबकि वो काइंड भी है यानी कि दयालु भी है। तो एंड से नहीं जुटेगा क्योंकि नॉट ओनली है, और बट से भी नहीं जुटेगा क्योंकि बट से हमने देख लिया है कहाँ पर होता है, और अल्सो, यहाँ पर अल्सो दो बार हो गया है, तो जाहिर सी बात है कि अल्सो से जुटेगा। अल्सो मतलब होता है भी। He is not only laborious also kind, वो लेबोरियस ही नहीं बल्कि काइंड भी है। तो ये जो है ना Conjunction इसी प्रकार से पूछे जाते हैं। ये एक बेसिक तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की है कि ऑब्जेक्टिव किस प्रकार से पूछे जाते हैं और कैसा कैसा ऑब्जेक्टिव निकल सकता है। चलिए कुछ और भी ऑब्जेक्टिव को देख लेते हैं। नेक्स्ट कह रहा है either you dash dash your brother has done it, यानी कि या तो तुमने या तो तुम्हारे भाई ने यह किया है। तो आप बताइए आइदर के साथ और का प्रयोग करते हैं, आइदर यू और your brother has done it. Nor neither के साथ करेंगे। एंड का प्रयोग तब करते जब दो अलग अलग सब्जेक्ट को जोड़ना होता। नेक्स्ट कह रहा है I like her dash dash she is beautiful. अब यहाँ पर टू का प्रयोग तो नहीं ही होगा क्योंकि सुटेबल नहीं लग रहा। अगर एंड they दें I like her and she is beautiful, मैं उसे पसंद करता हूँ और वह सुंदर है, तो वाक्य सुटेबल नहीं हुआ। अगर यहाँ पर because दे दें, because मतलब कि क्योंकि, कि I like her because she is beautiful, क्योंकि यहाँ पर ये एक सुटेबल Conjunction का यूज कर रहा है। I like her because she is beautiful, मैं उसे पसंद करता हूँ क्योंकि वो सुंदर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर पर, कह रहा है dash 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 Raju and Rani have done my work. Raju और रानी ने मेरा काम कर दिया है। अब मैं आपको पाँच सेकेंड का वक्त देता हूं, अभी कभी कमेंट करके बताइए कि नाइदर, आइदर और बोथ, इस तीनों में से आप किसका प्रयोग करेंगे। ईमानदारी पूर्वक मुझे बताइए कि आपने क्या सीखा अभी तक में। अब देखिए क्या है कि राजू एंड, और यहाँ पर एंड से जुड़ा हुआ है और पहले खाली जगह है। नाइदर के साथ नॉर का प्रयोग होता है, आइदर के साथ और का, तो बस गया हमारे साथ बोथ। मैंने शुरुआती में ही बताया था कि बोथ अगर हो तो बाद में एंड आएगा, तो यहाँ पर पहले ही खाली जगह है और बाद में एंड है, तो जाहिर सी बात है कि ये कंपाउंड Conjunction बोथ का यूज किया जाएगा यहाँ पर। Both Raju and Rani have done my work, यानी दोनों ने, राजू और रानी ने, दोनों ने मिल करके मेरा काम किया। सो डियर स्टूडेंट्स, आज का क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं। ये वीडियो आपके हेल्प में आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में।